हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हेल्थ और Homeopathy से संबंधित सारी जानकारी पाएं और bell icon ज़रूर प्रेस करें।
नमस्कार, मैं डॉक्टर कवींद्र आप सभी का स्वागत करता हूं एक नए वीडियो के साथ। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कमर दर्द यानी backache की, जो आज के समय में बहुत ही आम समस्या है, जिसमें आजकल की लाइफस्टाइल का बहुत बड़ा रोल है। जैसे कि दिन भर एक ही जगह पर बैठकर काम करना, घंटों तक कंप्यूटर पर काम करना, सेडेंट्री लाइफस्टाइल और अन्य तरह के कारण हैं जो कमर दर्द का कारण बन सकते हैं। तो आज मैं आपसे बात करूंगा क्यों यह कमर दर्द होता है और इसके अन्य क्या लक्षण होते हैं और अलग-अलग तरह के दर्द के लिए कौन-कौन सी होम्योपैथिक दवाइयां हैं जिनको लेने से आपको काफ़ी हद तक आराम मिल सकता है। सबसे पहले बात करते हैं कारणों की। तो अगर कोई भारी वजन उठाने की वजह से कमर में स्प्रेन आ जाए तो यह एक मुख्य कारण हो सकता है कमर दर्द का। इसके अलावा हाउसवाइफ्स जो घर के काम जैसे कि बैठकर कपड़े धोना, झाड़ू पोछा का काम करते हैं तो उनमें भी बहुत देर तक झुककर काम करने की वजह से कमर दर्द की शिकायत रहने लगती है। इसके अलावा जो लोग ऑलरेडी स्लिप डिस्क की समस्या से परेशान हों उनमें कमर दर्द एक आम बात है। सियाटिका में दर्द कमर के निचले हिस्से से लेकर थाइज और पैरों तक दर्द जा सकता है, जिसमें दर्द के साथ-साथ पैरों में झंझनाहट, सुन्नपन की शिकायत रहती है, जो कि कमर के निचले हिस्से में शियाटिका नर्व के दबने की वजह से होता है। इसके अलावा महिलाओं में बच्चेदानी की कोई बीमारी हो या फिर पेल्विक ऑर्गन्स की कोई भी बीमारी हो तो उनमें भी कमर का दर्द बना रहता है। इसके अलावा urinary tract infections, kidney stones या फिर गॉल ब्लैडर स्टोन में भी कमर दर्द देखने को मिलता है। महिलाओं में एक सर्टेन एज के बाद ऑस्टियोपोरोसिस जैसी बीमारी शुरू हो जाती है, जिसमें एक तरह से हड्डियां खोखली होने लगती हैं, कैल्शियम की कमी हो जाती है, उनमें भी कमर दर्द की शिकायत रहने लगती है। तो दोस्तों, ये कुछ मुख्य कारण हैं कमर दर्द यानी backache के। लक्षण सभी बीमारियों में एक ही तरह के होते हैं। कमर दर्द लगभग एक जैसा ही देखने को मिलता है। एक हल्का सा डल पेन हमेशा बना रहता है। इसके अलावा मोशन के दौरान जब भी हम कुछ काम करने लगते हैं तो बॉडी यानी जब मूव करने लगती है और सर्दियों के समय में यह दर्द और बढ़ जाता है। यही सारे कारण हैं जो कमर दर्द के मुख्य कारणों में से भी हैं।
अब अगर बात करें Homeopathic treatment के बारे में तो दोस्तों ट्रीटमेंट शुरू करने से पहले यह जानना बेहद ज़रूरी है कि कमर दर्द का कॉज यानी कारण क्या है, यह किन कारणों की वजह से हो रहा है। जब भी आप किसी होम्योपैथिक डॉक्टर के पास अपने कमर दर्द की परेशानी को लेकर जाएं तो कोशिश करें कि अपनी सारी परेशानियों को डिटेल में डिस्कस करने की, जिससे होगा क्या कि डॉक्टर को आपके कमर दर्द के रूट कॉज यानी एग्जैक्ट कॉज के बारे में पता लगाने में आसानी होगी और एक बेस्ट सूटेबल दवाई आपको प्रिस्क्राइब करने में आसानी होगी। इसके अलावा डॉक्टर आपको कुछ इन्वेस्टिगेशंस जैसे कि blood test, ultrasonography, x-ray, MRI के लिए भी सजेस्ट कर सकता है। तो चलिए अब बात करते हैं होम्योपैथिक दवाइयों के बारे में। तो सबसे पहली जो मेडिसिन है वह है एस्कुलस हिप। यह मेडिसिन उन लोगों के लिए है जो पाइल्स और एनल फिशर्स जैसे रोगों की परेशानी से परेशान हों और इन चीज़ों की वजह से ही कमर दर्द की समस्या रहने लगती हो। इसकी थर्टी पोटेंसी की आपने चार से छः बूंदें आधे कप पानी में मिलाकर दिन में तीन बार लेनी है। स्लिप डिस्क वाले रोगियों में जिनमें कमर में एक अकड़न रहती है, चलना फिरना तक मुश्किल हो जाता है, उनको अगैरिकस मस्केरियस थर्टी पोटेंसी की चार से छः बूंदें आधे कप पानी में दिन में चार बार चार घंटे के अंतराल में लेनी चाहिए। अगर urinary tract infections, renal stone या फिर गॉल ब्लैडर स्टोन की वजह से कमर में दर्द हो तो उस केस में भी आपको बर्बेरिस वल्गेरिस मदर टिंचर की 10 से 15 बूंदें आधे कप पानी में मिलाकर दिन में तीन बार यूज करनी चाहिए। अगर शियाटिका की परेशानी हो और कमर दर्द के साथ साथ थाइज और लेग्स में भी दर्द बना रहता हो तो पैरों में झंझनाहट होती हो और सुन्नपन की शिकायत रहती हो तो आपको कोलोसिंथ की थर्टी पोटेंसी की चार से छः बूंदें आधे कप पानी में दिन में चार बार लेनी है। महिलाओं में अगर पेल्विक ऑर्गन्स की कोई बीमारी हो, मेंस्ट्रुएशन की कोई समस्या हो जिसकी वजह से कमर दर्द की परेशानी हो तो उन महिलाओं को कोलोफाइलम मेडिसिन की थर्टी पोटेंसी की चार से छः बूंदें दिन में तीन बार लेनी है। अब बात करते हैं उन लोगों की जिनमें कमर दर्द की समस्या लंबे समय से हो या फिर ओल्ड एज में कमर दर्द हो या फिर किसी पुराने चोट की वजह से कमर में दर्द रहने लगे तो उनके लिए नेफेलियम थर्टी, आर्निका थर्टी, रस्टॉक्स थर्टी जैसी दवाइयाँ काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स देती हैं। तो आप अपने किसी नज़दीकी होम्योपैथिक डॉक्टर से मिलकर अपनी backache की प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं।
दवाइयों के साथ साथ आपको कुछ लाइफस्टाइल चेंजेस और एक्सरसाइज भी करनी पड़ेंगी, जिससे आपको backache की परेशानी से काफ़ी हद तक राहत मिल सकती है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। फिर मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।